हरियाणा विधानसभा चुनाव का रण सज चुका है। भाजपा कांग्रेस समेत तमाम दल चुनाव प्रचार में अपनी ताकत झोंक रहे हैं। रूठों को मनाने की कोशिशें चल रही हैं। विरोधी द्वारा किसी को अपने साथ मिलाने की भी कोशिशें चल रही हैं और इस राजनीतिक उठापटक के बीच कुछ खास सीटों पर सबकी नजरें हैं। इन सीटों में एक सीट है Ambala Cantt विधानसभा सीट। ये वही सीट है जहां से हरियाणा के दिग्गज नेता और पूर्व गृह मंत्री अनिल विज चुनाव मैदान में है। विज भी कुछ समय पहले तक रूठे नेताओं वाली सूची में बताए जा रहे थे। ये पहली बार नहीं है जब विज रूठने के लिए चर्चा में है या विज के रूठने की खबरें आई हों और विज को मनाने की बातें आई हों। विज के अलावा भी कई चेहरे हैं अलग-अलग जगहों पर जो रूठे हुए हैं। एक चेहरा कांग्रेस से भी रूठा है और रूठ कर अब वो मैदान में है Ambala Cantt से ही, और पिछली बार यही चेहरा रूठ कर Ambala Cantt में कांग्रेस को तीसरे नंबर पर खिसका चुका है। उस चेहरे की भी बात करेंगे, अनिल विज की भी बात करेंगे और बात करेंगे इस सीट की, क्योंकि हमारा ये खास कार्यक्रम सीट का समीकरण है जिसमें हम आपको अलग-अलग सीटों के बारे में बताते हैं। इस चुनाव के दौरान हरियाणा की कई सीटों के बारे में हम आपको बता चुके हैं और आज बात कर रहे हैं हम हरियाणा की Ambala Cantt सीट की। इसके चुनावी इतिहास की भी बात करेंगे, यहाँ से एक ऐसी नेता के रिश्ते की भी बात करेंगे जो देश की सियासत में एक बहुत बड़ी शख्सियत बनी, और इसके साथ में ये भी बताएंगे कि इस सीट का क्या इतिहास रहा है, यहाँ से कौन-कौन जीता है, कौन हारा है, इस बार कैसे समीकरण है और कौन है जो इस बार भी कांग्रेस के लिए मुसीबत खड़ी कर सकता है, जो एक बार फिर से नाराज़ हो गया है, उसकी भी बात करेंगे। बात करेंगे इस पूरे चुनाव की, इस चुनाव के साथ में यहाँ से जो भी यहाँ का चुनावी इतिहास रहा है उसकी। लेकिन शुरुआत कर लेते हैं Ambala Cantt सीट के बारे में। सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर Ambala Cantt सीट के बारे में क्या इसका इतिहास कहता है, कैसी है ये सीट, आइए जानते हैं। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी अंबाला जिले से ही आते हैं और इस जिले में कुल चार विधानसभा सीटें हैं। पहली अंबाला शहरी, अंबाला छावनी यानी Ambala Cantt, मुलाना और नारायणगढ़। हालांकि 2009 से पहले यहाँ पर पाँच सीटें हुआ करती थीं। इस बार की अगर बात करें तो इन चारों विधानसभाओं में कुल उनतालीस उम्मीदवार मैदान में हैं। पहले जो पाँच सीटें होती थीं उनमें एक सीट थी नग्गल, जो कि 2008 में जब परिसीमन हुआ उसके बाद उस सीट को ख़त्म कर दिया गया। उन्नीस सौ सड़सठ के बाद से इस ज़िले में कोई नई विधानसभा नहीं बनी है। पाँच से घट के चार जरूर हो गई है। अंबाला छावनी यानी Ambala Cantt जिसे कहते हैं, उस सीट की अगर बात करें तो वो सीट जो है पूर्व गृह मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री दोनों थे अनिल विज, उनकी सीट है और वो यहाँ के मौजूदा विधायक हैं। और इस सीट पर दो लाख छः हज़ार से ज़्यादा मतदाता हैं जो कि पाँच अक्टूबर को उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे। अब बात कर लेते हैं अंबाला सीट के चुनावी इतिहास की, यानी सबसे पहले से जहां से चुनाव हरियाणा का जब गठन हुआ उसके बाद यहां पर जब चुनाव होने लगे, यानी हरियाणा के गठन के बाद जो पहला चुनाव हुआ था उस चुनाव में उन्नीस सौ सड़सठ का वो चुनाव था, उस चुनाव में देवराज जीते थे अंबाला छावनी सीट से। और उस वक्त जब छाछठ में गठन हुआ, एक साल बाद जो चुनाव हुआ, उस वक्त के इस चुनाव में कांग्रेस के टिकट पर उतरे थे देवराज और उन्होंने जीत दर्ज की थी। हालांकि देवराज की जीत का अंतर बहुत कम था, महज चार सौ अट्ठानवे वोट से वो जीत पाए थे। पी नाथ जो कि जनसंघ के उम्मीदवार थे उनको उन्होंने हराया था। सड़सठ से महज एक साल बाद यानी उन्नीस सौ अड़सठ में ही हरियाणा का जो दूसरा विधानसभा चुनाव हुआ था उस चुनाव में भारतीय जनसंघ की तरफ से उतरे भगवान दास ने जीत दर्ज की। जनसंघ के उम्मीदवार ने कांग्रेस के देवराज आनंद जो कि एक साल पहले ही विधायक बने थे उनको एक हज़ार चार सौ तीन वोट से हरा दिया था। साल उन्नीस सौ बहत्तर आता है, तीसरा चुनाव होता है हरियाणा का और भगवान दास जो कि विधायक थे उनको हार का सामना करना पड़ता है, यानी एक बार फिर नतीजा बदल जाता है। पहले चुनाव में कांग्रेस, दूसरे में जनसंघ, लेकिन तीसरे चुनाव में कांग्रेस वापसी करती है और हंसराज यहां से जीतते हैं। भगवान दास को वो चार हज़ार पाँच सौ बारह वोट से हरा देते हैं। साल उन्नीस सौ सतहत्तर यानी वो साल जब आपातकाल के बाद चुनाव होते हैं देश के साथ साथ हरियाणा में भी, और इस चुनाव में Ambala Cantt से महज पच्चीस साल की एक युवा महिला जीत दर्ज करती है। न सिर्फ वो महिला जीतती है बल्कि राज्य में जो सरकार गठित होती है, देवीलाल की सरकार जो बनती है, उसमें मंत्री भी बनाई जाती हैं वो महिला। महज दो साल बाद यही महिला हरियाणा में पार्टी की प्रदेश अध्यक्ष भी बन जाती हैं और इस महिला की राजनीतिक सफलता का ये दौर यही नहीं थमता, आगे चलकर ये देश की राजनीति का बड़ा चेहरा बनती हैं। विधायक, हरियाणा सरकार की मंत्री होने के साथ आगे वो दिल्ली की मुख्यमंत्री बनती हैं। सिर्फ दिल्ली की मुख्यमंत्री ही नहीं, देश की विदेश मंत्री भी बनती हैं। हम बात कर रहे हैं भाजपा की दिग्गज नेता रही सुषमा स्वराज की। उन्नीस सौ सतहत्तर का वो साल था जब सुषमा स्वराज महज पच्चीस साल की उम्र में Ambala Cantt सीट से जनता पार्टी के टिकट पर जीतकर विधायक बनी थी। उन्होंने कांग्रेस के देवराज आनंद को, जो कि पूर्व विधायक थे, उन्हें नौ हज़ार आठ सौ चौबीस वोटों से शिकस्त दी थी। जीत के बाद सुषमा को देवीलाल सरकार में मंत्री बनाया गया। पच्चीस वर्षीय सुषमा न सिर्फ मंत्री बनी, सामाजिक कल्याण और श्रम मंत्रालय और रोजगार मंत्रालय, श्रम और रोजगार मंत्रालय उनको मिला था, उसके साथ में कुल आठ विभागों की उनको जिम्मेदारी मिली थी। सुषमा के विरोधी उनके मंत्री बनाने का विरोध कर रहे थे। कारण बताया जा रहा था कि महज पच्चीस साल की एक महिला है, अनुभव नहीं है, अति उत्साही है, इस तरह की बातें होती थी और उनके विरोधी लगातार देवीलाल पर ये दबाव डाल रहे थे कि सुषमा को मंत्री पद न दिया जाए। उन्हें मंत्री फिर भी बनाया गया आला कमान के कहने पर। उसके बाद भी सुषमा को मंत्री पद से हटाने की बहुत सारी कोशिशें जारी रहीं। महज थोड़े समय बीता था और नवंबर 1977 आते आते विरोधी इस कदर हावी हो गए कि उन्होंने सुषमा को मंत्रिमंडल को से हटाने की लॉबिंग शुरू कर दी। अंततः विरोधी कामयाब हुए और अचानक सुषमा स्वराज को कैबिनेट से हटाने का फरमान जारी हो गया। सुषमा स्वराज को क्यों हटाया गया, इसके पीछे तात्कालिक देवीलाल सरकार ने कोई स्पष्ट वजह नहीं बताई। सुषमा मंत्रिमंडल से हटाए जाने के कारण उन्होंने फिर वो वजह जाननी चाहिए कि आखिर मुझे हटाया क्यों गया, मगर कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिला, जिस पर सुषमा शिकायत लेकर आला कमान के पास पहुंची, जनता पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर के पास। सुषमा स्वराज जॉर्ज फर्नांडिस की भी गुड बुक में थी और जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व ने सुषमा को बिना किसी ठोस कारण से हटाने की बात पर नाराजगी जताई और देवीलाल को फिर से कहा गया कि वो कैबिनेट में बनी रहेंगी और सीएम को ये बात माननी पड़ी। केंद्रीय नेतृत्व के दबाव में देवीलाल को अपना फैसला पलटना पड़ा और सुषमा स्वराज को दोबारा से मंत्री बनाना पड़ा। वापस Ambala Cantt चलते हैं, फिर से उस बात को लेकर चलते हैं कि उस सीट की बात करते हैं। हमारी जो सीट है Ambala Cantt आज की, उसके बारे में। साल आता है 1982, एक बार फिर राज्य में विधानसभा चुनाव होते हैं और इस चुनाव में कांग्रेस के उम्मीदवार होते हैं रामदास धमीजा, जो कि जीत दर्ज करते हैं। धमीजा इस चुनाव में जनता पार्टी के स्वामी अग्निवेश को 6211 वोट से हरा देते हैं। साल उन्नीस सौ सतासी एक बार फिर से चुनावों का साल और इस बार Ambala Cantt सीट पर एक बार फिर से वापसी करती हैं सुषमा स्वराज। सुषमा इस बार भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर मैदान में थी और वो कांग्रेस के रामदास धमीजा को, जो कि पिछली बार जीते थे, उन्हें 7,972 वोटों से हरा देती हैं। इस चुनाव के बाद हरियाणा में भाजपा और लोकदल की सरकार बनती है और इस सरकार में सुषमा को शिक्षा मंत्री बनाया जाता है। शिक्षा मंत्री के तौर पर वो नए प्रयोग करती हैं और इस प्रयोग में होता क्या है कि हर जिले में दरबार लगाकर शिक्षकों की जो भी समस्याएं हैं उनका समाधान करना शुरू किया जाता है। इससे पहले जो शिक्षक जिनकी समस्याएं होती थी वो अपनी समस्या को लेकर चंडीगढ़ आया जाया करते थे और इसके कारण बच्चों की पढ़ाई पर बहुत असर पड़ता था और इससे काफ़ी कुछ बदलता है हरियाणा में। हालांकि सुषमा लंबे समय तक मंत्री नहीं रह पाती हैं। अप्रैल 1990 सुषमा स्वराज को राज्यसभा भेज दिया जाता है। सांसद बनने के बाद Ambala Cantt की सीट वो छोड़ देती हैं और सीट खाली होने के बाद यहाँ पर उपचुनाव होता है और इस उपचुनाव में भाजपा जिस चेहरे पर दांव लगाती है उसे यहाँ से जीत मिलती है। वो चेहरा न सिर्फ यहाँ से जीतता है बल्कि आगे चलकर Ambala Cantt सीट का पर्याय बन जाता है और ये चेहरा होते हैं अनिल विज। अनिल विज 1990 के उपचुनाव में यहाँ से भाजपा के टिकट पर जीत दर्ज करते हैं। महज एक साल बाद फिर से चुनाव होते हैं नए सिरे से, क्योंकि उपचुनाव था, उपचुनाव के एक साल बाद चुनाव होते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में Ambala Cantt सीट से ब्रिज आनंद जीत दर्ज करते हैं जो कि कांग्रेस के उम्मीदवार होते हैं और भाजपा के अनिल विज को वो 8017 वोट से हरा देते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद अगले चुनाव में जब उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव आता है तो भाजपा अनिल विज का टिकट काट देती है और उनकी जगह कबीर देव को मैदान में उतारा जाता है। अनिल विज निर्दलीय मैदान में उतरते हैं और निर्दलीय उतरते ही नहीं हैं बल्कि जीत भी दर्ज करते हैं और हराते किसे हैं? राज रानी को कांग्रेस की 6090 वोट से, और भाजपा के जो उम्मीदवार होते हैं वो तीसरे स्थान पर खिसक जाते हैं। उन्नीस सौ छियानवे में जीत दर्ज करने वाले अनिल विज जब 2000 में चुनाव होते हैं तो एक बार फिर से निर्दलीय ही मैदान में उतरते हैं और इस बार भाजपा दोबारा से कबीर देव को ही टिकट देती है। इस बार भी अनिल विज ही जीतते हैं निर्दलीय। हालांकि भाजपा के लिए एक राहत की बात यह होती है कि कबीर देव जो कि पिछली बार तीसरे स्थान पर थे वो इस बार दूसरे स्थान पर आते हैं। वो उन्हें नौ हज़ार सत्तावन वोटों से हार मिलती है अनिल विज से। लगातार दो बार निर्दलीय जीते अनिल विज हैट्रिक की उम्मीद के साथ 2005 में भी Ambala Cantt सीट से निर्दलीय ही उतरते हैं, लेकिन 2005 में उन्हें हार का सामना करना पड़ता है। कांग्रेस के देवेंद्र बंसल यहां से जीतते हैं, भाजपा के रवि सहगल वो भी उतरते हैं लेकिन वो भी जीत दर्ज नहीं कर पाते हैं। देवेंद्र बंसल महज 615 वोट से जीत दर्ज करते हैं। अनिल विज की जीत का सिलसिला वो तोड़ते हैं और भाजपा के रवि सहगल अपनी जमानत भी नहीं बचा पाते और वो चौथे स्थान पर रह जाते हैं। साल 2005 के बाद जो अगले विधानसभा चुनाव होते हैं वो 2009 में होते हैं और इस बार अनिल विज भाजपा के टिकट पर उतरते हैं। अनिल विज उन्नीस सौ इक्यानवे में भाजपा के उम्मीदवार थे। करीब करीब एक लंबे अंतराल के बाद 2009 में उन्हें दोबारा से करीब 18 साल के बाद भाजपा टिकट देती है और दोनों के लिए ये जो समझौता कह लीजिए या गठबंधन कह लीजिए, ये रास आता है। अनिल विज यहाँ से चौथी बार जीतते हैं। दूसरी बार भाजपा के विधायक बनते हैं, दो बार वो निर्दलीय थे। 2014 में एक बार फिर अनिल विज को जीत मिलती है। कांग्रेस के निर्मल सिंह को वो पंद्रह हज़ार चार सौ बासठ वोटों से हरा देते हैं। 2019 में अनिल विज एक बार फिर जीतते हैं। इस बार वो निर्दलीय चित्रा सरवारा को हराते हैं बीस हज़ार एक सौ पैंसठ वोट से। चित्रा कांग्रेस से बगावत करके मैदान में उतरी थी और कांग्रेस को न सिर्फ वो तीसरे स्थान पर खिसकता देती हैं, बल्कि जीतने में भले सफल न हो पर कांग्रेस के लिए एक मुश्किल खड़ी कर देती हैं। Ambala Cantt से छठी बार अनिल विज को जीत मिलती है। अब बात कर लेते हैं 2024 यानी इस बार के चुनावों की। हरियाणा में जो Ambala Cantt की सीट है वहां पर इस बार मुकाबला एक बार फिर से दिलचस्प होता दिखाई दे रहा है। एक बार फिर से चित्रा बागी हो गई हैं। छह बार के विधायक पूर्व गृह और स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज एक बार फिर मैदान में हैं, तो दूसरी तरफ कांग्रेस ने पूर्व पार्षद परविंदर सिंह परी को मैदान में उतारा है और उनके सामने एक और चुनौती है, वो बड़ी चुनौती है कि उन्हीं की पार्टी की पिछली बार की बागी चित्रा सरवारा एक बार फिर से निर्दलीय मैदान में है। पिछली बार चित्रा विज के सामने 36 प्रतिशत मतलब 36% वोट हासिल कर सकी थी। तिरपन परसेंट वोट पाकर विज जरूर जीते थे, लेकिन 36% वोट निर्दलीय पाने वाली चित्रा एक बार फिर से मैदान में है और वो किसके लिए मुसीबत बनेंगी ये देखना होगा, क्योंकि इस बार इस सीट पर कुल 11 प्रत्याशी मैदान में है और अनिल विज के अलावा चित्रा के साथ में परी, ये तीन चेहरे ऐसा लगता है कि ये सबसे मुश्किल मुकाबले में फंसे दिखाई दे रहे हैं। इनके बीच मुकाबला होने की उम्मीद बताई जा रही है। अगर मुद्दों की बात करें तो अनिल विज करोड़ों के विकास कार्यों की बात कर रहे हैं, तो चित्रा और कांग्रेस के परी भाजपा के भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं। अगर जाति समीकरणों को देखें तो विज और परी दोनों पंजाबी समाज से आते हैं, जिससे समाज के वोटों का बंटवारा हो सकता है। इसकी आशंका या उम्मीद जताई जा रही है, विरोधी इसकी उम्मीद कर रहे हैं और उनको आशंका है कि कहीं हमारे समाज के वोट का बंटवारा ना हो। वहीं चित्रा एकमात्र जाट उम्मीदवार हैं, ऐसे में जाट फैक्टर यहाँ पर कैसा असर करेगा वो देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर यहाँ के ओवरऑल इतिहास की बात करेंगे तो अब तक जो चौदह चुनाव हुए हैं उनमें से तेरह बार यहाँ से पंजाबी समाज से आने वाला चेहरा ही विधायक बना है, केवल एक बार को छोड़ के। अगर बाकी दलों की बात करें तो इनेलो बसपा गठबंधन से ओंकार सिंह चुनावी मैदान में उतरे हैं, वो विरोधियों का गणित बिगाड़ने की जुगत में है। वहीं आम आदमी पार्टी से राजविंदर कौर, जेजेपी से अवतार सिंह, युगा थुलासी पार्टी से नवीन कुमार और निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में जसविंदर, सुधीर, राम सिंह, सुनील वर्मा और नवीन बिंदला, उसके साथ में धर्मेश सूद, ये सब मैदान में हैं। अब ये उम्मीदवार कितनी किसको चुनौती दे पाएंगे ये सब पाँच तारीख को पता चल जाएगा। हालांकि हमें पता चलेगा आठ तारीख को जब चुनाव के नतीजे आएंगे, यानी आठ अक्टूबर को कौन जीता, क्या सातवीं बार अनिल विज जीत दर्ज करते हैं या चित्रा यहाँ से दूसरी बार जो बगावत कर रही हैं वो बगावत उनकी सफल होती है या फिर परविंदर परी को जीत मिलती है। सब कुछ आठ तारीख को पता चलेगा और हम आपको तब तक बताते रहेंगे हरियाणा की अलग अलग सीटों के समीकरण। तब तक आप देखते रहिए Amar Ujala डॉट कॉम।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।